Radio Khanchi 90.4 FM पर प्रसारित किए जाने वाले विषय वस्तु का सारा क्रेडिट प्रस्तुतकर्ता को दिया जाता है। हमारा मकसद है समाज में ज्ञान एवं सकारात्मकता को आगे बढ़ाना।
Radio Khanchi 90.4 FM, हम सब का रेडियो। मैं डॉक्टर कमल कुमार बोस, अध्यक्ष हिंदी विभाग, संत जेवियर कॉलेज, रांची। आज मेरी वार्ता के विषय है प्रयोगवाद। प्रयोगवाद नाम उन सभी कविताओं के लिए प्रचलित हो गया जो कुछ नए बोध, नई संवेदना, नए विचार एवं नवीन शिल्प की चमक के साथ शुरू में अज्ञेय द्वारा संपादित तार सप्तक के माध्यम से सन 1943 ईस्वी में प्रकाशित हुई। नवीनता की चाह रखने वाले कुछ नए पुराने साहित्यकारों ने प्रगतिवाद में समाहित अतिजनवादी विचारधारा एवं दृष्टिकोण से त्रस्त होकर प्रगतिवाद की विरोधी विचारधारा के रूप में इस काव्यधारा को सामने लाया। प्रगतिवादी भूमि पर ही प्रयोगवाद के अंकुर फूटे। दोनों ने यथार्थ को अभिव्यक्ति का माध्यम बनाया। प्रगतिवाद का दृष्टिकोण कला, साहित्य और समाज के प्रति जनवादी है। प्रयोगवाद का दृष्टिकोण इन क्षेत्रों में कुत्सित, संकीर्ण एवं पूर्णतः प्रगति विरोधी और प्रतिक्रियावादी है। प्रयोगवादी कलाकार कला को जीवन के लिए न मानकर उसे केवल कला के लिए ही मानते हैं। प्रयोग का उद्देश्य है मानव सत्य का परीक्षण और फिर परीक्षण द्वारा सत्य के नए आयामों की खोज। प्रयोग की मूल प्रवृत्ति परंपरागत स्थापनाओं से हटकर नई दिशाओं की स्थापना करनी है। अज्ञेय ने तार सप्तक में प्रयोगों की अनिवार्यता पर बल दिया और इतना बल दिया कि उनके काव्य को हिंदी के प्रतिष्ठित समीक्षक डॉक्टर नगेंद्र, नंददुलारी वाजपेयी, रामविलास शर्मा आदि ने इसका नाम प्रयोगवाद रखना ही उचित समझा। सन उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में दूसरा सप्तक भी प्रकाशित हुआ। इन संग्रहों के अतिरिक्त प्रतीक नामक मासिक पत्रिका ने अज्ञेय के संपादन में प्रयोगवादी कविताओं को काफ़ी प्रश्रय दिया। पाटल, दृष्टिकोण एवं नया पथ जैसी प्रगतिशील पत्रिकाओं में ऐसी कविताओं के दर्शन होते रहते हैं। वास्तव में डॉक्टर नगेंद्र जैसे कवि समीक्षक या तो प्रगतिवादी थे या प्रयोगवादी नाम का विरोध कर रहे थे। उनका मानना था कि प्रयोग का कोई वाद नहीं होता, प्रयोग अपने आप में न तो इष्ट है नहीं साध्य। अतः हमारा प्रयोगवादी कहना उतना ही सार्थक या निरर्थक है जितना हमारा कवितावादी कहना। दोनों सप्तकों में अज्ञेय ने कुछ स्थापनाएं की हैं, जैसे कविता प्रयोग का विषय है। कवि कर्म की मूल समस्या संप्रेषण और साधारणीकरण की समस्या है। व्यक्ति सत्य को व्यापक सत्य बनाने का उत्तरदायित्व आज के कवि की सबसे बड़ी समस्या है। प्रयोगशील कवि भाषा की संकुचित स्थिति को नकार कर उसमें नया, व्यापक और सारगर्भित अर्थ भरना चाहता है। भाषा को अपर्याप्त पाकर विराम चिन्हों, अंकों की सीधी तिरछी लकीरों, छोटे बड़े टाइप आदि का प्रयोग भी करने लगे हैं। प्रयोग का कोई वाद नहीं है, प्रयोग इष्ट या साध्य नहीं है, प्रयोग साधन है। प्रयोगवाद भाव और व्यंजना का स्थापत्य है। प्रयोगवाद सर्वतंत्र स्वतंत्र है, उसके लिए शास्त्र या दल निर्धारित नियम अनुपयुक्त है। प्रयोगवाद पूर्ववर्तियों की परिपाटियों को बेजान और बेकार मानता है। प्रयोगवाद दूसरों के अनुकरण की तरह अपना भी अनुकरण वर्जित समझता है। जो प्रयोगशील हैं वे प्रयोग को साधन मानते हैं, पर प्रयोगवादी साध्य। प्रयोगवाद दृष्टिकोण का अनुसंधान है। प्रयोगवादी प्रयुक्त प्रत्येक छंद और शब्द का स्वयं निर्माता है। प्रयोगवाद के लिए जीवन और कोश कच्चे माल की खान है। प्रयोगवाद पूंजीपतियों द्वारा समर्थित एक ऐसी काव्यधारा है जो प्राणपण से प्रगतिवाद का विरोध कर रही है। छायावाद से पूंजीपतियों एवं प्रतिक्रियावादी शक्तियों को कोई भय नहीं था, पर जब सन उन्नीस सौ छत्तीस सैंतीस ईस्वी के लगभग छायावाद का पतन होने लगा एवं नवीन युग चेतना के साथ प्रगतिवाद आगे बढ़ने लगा, तब पूंजीपतियों के कान खड़े हुए। इसका कारण यह था कि प्रगतिवाद ने शोषित वर्ग का समर्थन किया और उसमें सामान्य, दुखी और दलित जनता का क्षोभ मुखरित हो उठा। यह देखकर पूंजीपतियों एवं कला कला के लिए सिद्धांत के समर्थक कलाकारों ने प्रगतिवाद को बुरी तरह बदनाम करना शुरू कर दिया। परंतु जब प्रगतिवाद की सशक्त जनवादी काव्यधारा उनके रोके न रोक सकी, तब उन्होंने एक ऐसी काव्यधारा का प्रणयन कराया जिसमें हमारी ऐसी समस्याओं को प्रधानता दी गई जिनसे हमारी दैनिक समस्याओं का कोई संबंध नहीं था। युवा कलाकारों का सारा ध्यान और सारी शक्ति तकनीक या शैली के नवीन प्रयोगों की तरफ लगा दिया गया। इन लोगों का ध्यान एक ऐसे साहित्य सृजन करने में लगा दिया गया जो जनवादी हो चाहे न हो, परंतु विलक्षण, अद्भुत, दुरूह और ऐसा अवश्य हो जिसे पढ़कर पाठक आश्चर्यचकित हो उठे। भले ही उसे समझ न पाए या समझ पाए, पर यह ज़रूर कहे कि कोई नई बात कही गई है, कोई प्रयोग ज़रूर किया गया है। प्रयोगवादी कविता का एक उदाहरण इस धारणा को स्पष्ट करता है। अगर कहीं मैं तोता होता तो क्या होता, तो क्या होता, तोता होता। खुशी में झूम कर कहता है तो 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 ता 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 ता, और निश्चय के स्वर में कहता है होता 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 होता। इस कविता का भाव, इसकी भाषा शैली, इसकी संवेदना, संवेदना आदि की दृष्टि से इसका क्या मूल्य है, ये विचारणीय है। ऐसे ही कविताओं को देखकर पंडित नंद दुलारी वाजपेयी ने लिखा है कि प्रयोगवादी साहित्यिक रचनाओं से साधारणतः उस व्यक्ति का, उस रचना का बोध होता है जिनकी रचना में कोई तात्विक अनुभूति, कोई स्वाभाविक क्रम विकास या कोई सुनिश्चित व्यक्तित्व न हो। डॉक्टर प्रेम नारायण शुक्ल ने भी प्रयोगवादियों से क्षुब्ध होकर टिप्पणी की है। वैचित्र विधान के मोह में पड़कर प्रयोगवादी कलाकार कला की आत्मा की बड़ी निर्मम हत्या करके भी यही समझता है कि उसने आगे आने वाली पीढ़ियों के लिए पुण्य पथ का प्रदर्शन किया है। प्रबुद्ध आलोचक डॉक्टर राम विलास शर्मा ने प्रयोगवादियों की रुग्ण कुत्सित मनोवृत्ति का पर्दाफाश करते हुए लिखा है, रूपाकारों में प्रयोग करने की स्वाधीनता को हिंदी में प्रयोगवाद का नाम दिया गया है। प्रयोगवाद अज्ञेय जैसे कलाकारों के सामाजिक उत्तरदायित्व से बरी होने की मांग है। प्रयोगवाद का कला सिद्धांत है कला कला के लिए। उसकी विषय वस्तु पराजय और कुंठा के रथ से डूबी हुई है। उसका रूप कुरूपता का पर्याय है। प्रयोगवाद भयग्रस्त प्राणियों की पुकार है। यह भय उन्हें भविष्य से है, जन आंदोलन से है, अपनी साहित्यिक परंपराओं से है, जिनसे बचकर वो अपनी मौलिकता प्रमाणित करने के लिए बुरी तरह उत्सुक दिखाई देता है। विषय वस्तु में निकम्मापन, निरर्थकता, निरुद्देश्यता, कभी लुढ़की सुराही पर, कभी अपने पर अतुकांत आहें भरना, यह है प्रयोगवाद। इन कवियों के लिए जनजीवन या तो है या नहीं, यह है तो उन्हीं जैसा विकृत और निरुद्देश्य है। पर प्रयोगवादी कवियों का दावा है कि वे संस्कृति के रक्षक हैं और जनभाषा को अधिक संपन्न बनाने में लगे हुए हैं। वे बनी बनाई लीक पर न चलकर नवीन राहों का अन्वेषण कर रहे हैं। प्रयोगवादी कवि डॉक्टर देवराज का कहना है कि पुरानी कविता रूढ़िबद्ध एवं अरोचक हो गई है। दूसरे काव्य भाषा को जनभाषा के निकट लाना है, काव्य की अनुभूति को जनजीवन के संपर्क में लाना है। तीसरी बात कि बदले हुए जीवन की नई संभावनाओं के उद्घाटन के लिए अथवा नए मूल्यों की प्रतिष्ठा के लिए नवीन प्रयोग करने हैं। उन्हीं के शब्दों में नई शैली का अर्थ है जीवन या अनुभव जगत के नए पहलुओं को नई दृष्टि से देखना और उन्हें नए चित्रों और अलंकारों द्वारा अभिव्यक्ति देना। रूपगत प्रवृत्तियों में प्रयोगवाद ने सचमुच की क्रांति उपस्थित कर दी है।
अज्ञेय नए सत्य की अभिव्यक्ति के लिए नए शिल्प को तलाशने की मांग करते हैं। प्रयोग को सार्थक करने के लिए नए रूप विधान की आवश्यकता होती है। अज्ञेय अभिव्यक्ति के लिए अनुशासित रूपाकार की बात करते हैं। उन्होंने प्रतीक विधान का नवीनीकरण किया है। वे प्रतीक जो पुराने और निश्चित अर्थ देने लगते हैं, उनसे प्रयोगवादियों ने मुक्ति पाने का प्रयास किया है। आगे लिखते हैं, ये उपमान मैले हो गए हैं, देवता इन प्रतीकों के कर गए हैं कूच, कभी बासन अधिक घिसने से मुलम्मा छूट जाता है। पश्चिमी प्रवृत्ति बिंब विधान प्रयोगवादियों को बहुत प्रभावित करती है। डॉक्टर केदारनाथ सिंह का कहना है कि आधुनिक हिंदी काव्य की आलोचना की कसौटी न तो रस अलंकार है और न चरित्र चित्रण, बल्कि उसमें प्रयुक्त बिंब है। वस्तु के धरातल पर व्यक्तिवादिता, मनोवैज्ञानिक अनुभूतियों, चमत्कार एवं व्यक्ति सत्य को व्यापक सत्य तक पहुंचाना, साथ ही परंपरा को नहीं स्वीकारना, जीवन की छोटी छोटी घटनाओं का विवेचन करना, महत्व की जगह लघु को स्थापित करना, समाज के स्थान पर व्यक्ति की प्रतिस्थापना, बौद्धिकता का आग्रह जैसी प्रवृत्तियाँ कुछ एक प्रगतिवादी कवियों की कविताओं में परिलक्षित होती हैं। प्रगतिवादी कवियों ने वेदना की नई व्याख्या की तथा युग बोध की प्रखरता पर बल दिया। व्यक्ति की शक्ति को मूल मानकर समष्टि के प्रति समर्पित करने का आग्रह भी इन कवियों में है। अज्ञेय ने लिखा है, जानता क्या नहीं निज में बद्ध होकर है नहीं निर्वाह, क्षुद्र नलकी में समाता है कहीं बेथा, मुक्त जीवन की सक्रिय अभिव्यंजना का तेजदीप्त प्रवाह, जानता हूँ नहीं संकुचा हूँ कभी समवाय को देने स्वयं देने का दान, विश्वजन की अर्चना में नहीं बाधक था कभी इस व्यष्टि का अभिमान। ये कवि प्रयोगवादी कवि बौद्धिकता में रस के पक्षधर हैं। इनके अनुसार कविता का उद्देश्य है मस्तिष्क को कुरेदना। इन कवियों की कविताओं में कहीं-कहीं आधुनिक जीवन के विभिन्न पक्षों पर व्यंग करने का प्रयास भी परिलक्षित होता है। सांप तुम सभ्य तो हुए नहीं, नगर में बसना भी तुम्हें नहीं आया। एक बात पूछूं, उत्तर दोगे, फिर कैसे सीखा डसना, विष कहाँ पाया। प्रयोगवादी कवियों ने अपनी रचनाओं में परंपरागत प्रतीकों एवं उपमानों के स्थान पर आधुनिक युग में नवीन वैज्ञानिक उपकरणों को प्रयुक्त करने का प्रयास किया है। बोलचाल के अनेक शब्दों, विदेशी एवं अप्रचलित शब्दों का प्रयोग करने में कवियों की रुचि अधिक है। कलगी बाजरे की कविता में और प्यार का बल्ब फ्यूज हो गया जैसी कविताओं में अभिव्यक्तियों में नए बिंबों और प्रतीकों का प्रयोग स्पष्टतः दिखाई पड़ता है। तार सप्तक के कवियों के अतिरिक्त अनेक ऐसे कवि हैं जिन्होंने प्रयोगवादी आंदोलन को समृद्ध किया है, जैसे नेमीचंद्र जैन, रामविलास शर्मा, भवानी प्रसाद मिश्र, शमशेर बहादुर सिंह, कुंवर नारायण, केदारनाथ सिंह, सर्वेश्वर दयाल सक्सेना आदि। सभी ने अपनी सृजन यात्रा में जीवन के समग्र पक्षों को उद्घाटित किया है। प्रयोगवाद पर दुरूहता, संप्रेषणीयता, अति बौद्धिकता, रहस्यात्मकता और वैयक्तिकता का जो आरोप लगाया जाता रहा है, इस पर निश्चित रूप से कहा जा सकता है कि संपूर्ण प्रयोगवादी आंदोलन के सर्वेक्षण से ये आरोप निराधार और तर्कहीन प्रतीत होते हैं। प्रयोगवाद नए युगबोध और नई रचनात्मक प्रवृत्तियों से युक्त समसामयिक एवं स्वस्थ एवं संपूर्ण काव्यधारा है, इसमें कोई संदेह नहीं।